जय हिंद स्टूडेंट्स, आप सभी का बहुत बहुत वेलकम है आपके अपने YouTube channel Sonu sir classes में। स्टूडेंट्स, एक बहुत ही अच्छी खबर काउंसलिंग को लेकर के निकल के आ रही है उन सभी बच्चों के लिए जो बच्चे फ्लोट कर रहे हैं अपनी काउंसलिंग में, सीट नहीं पसंद है, कॉलेज नहीं पसंद है, उस चीज को लेकर के। साथ में जो यहाँ पर बच्चों को अलॉट नहीं हुए हैं कॉलेजेस, जिन बच्चों को यहाँ पे कॉलेजेस अलॉट नहीं हुए हैं उनके लिए भी बहुत अच्छी खबर है कि वो अपने चॉइस फिलिंग को मॉडिफाई कर सकते हैं, यानी मॉडिफिकेशन उसमें कर सकते हैं। स्टूडेंट देखिए, अपनी चॉइसेस में मॉडिफिकेशन करने के लिए सबसे पहले आपको jeecup की ऑफिशियल वेबसाइट पे आ जाना है और यहाँ पर आने के लिए आप सभी को यहाँ पर अपने गूगल में सर्च करना है jeecup dot admissions dot N I C dot in, जो कि डायरेक्ट होकर डायरेक्ट आपको इस वेब पेज पे ले आएगा, जो कि ऑफिशियल साइट का वेब पेज है। इसमें आपको दो सर्वर, सर्वर आपको दिखाई देंगे, round one seat allotment result के और round one seat allotment, अ, रिजल्ट का ही एक सर्वर नंबर एक और दूसरा सर्वर नंबर टू दिखाई देगा। आप इन दोनों में से किसी का भी यूज करके अपने आईडी में लॉगिन हो सकते हैं। इस पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर ओके बटन पर क्लिक करना है। ओके बटन पे क्लिक करने के बाद अगर आपको इस तरह का terminate the current session and log in again आ रहा है, तो ये अगर आपने पहले कभी लॉगिन किया होगा तो दिखा सकता है, तो आप इस रेड वाले बटन पे क्लिक करके और यहाँ पे ओके पे क्लिक कर देंगे तो आपका ये आपका लॉगिन पेज ओपन हो जाएगा। इसमें आपको सबसे पहले अपना यहाँ पे एप्लीकेशन नंबर फिल करना होगा, उसके बाद आपको अपना पासवर्ड यहाँ पर फिल करना है। पासवर्ड फिल करने के बाद आपको सिक्योरिटी पिन यानी कि कैप्चा कोड जो आपको ये दिया हुआ है ये आपको फिल करना है यहाँ पे, ठीक है। और उसके बाद आपको साइन इन बटन पे क्लिक करना है। साइन इन बटन पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर ओटीपी का ऑप्शन खुल जाएगा, जिसमें से आपको एक ऑप्शन चूज करना है, या तो ईमेल आईडी या तो मोबाइल नंबर। तो आपको जो भी यहाँ पे चुनना है वो चुन लीजिए। मु-, अ, मुझे मोबाइल नंबर पे, अ, ओटीपी भेजना है तो मैं यहाँ से मोबाइल नंबर सिलेक्ट कर रहा हूँ और उसके बाद सेंड ओटीपी पे क्लिक करेंगे। लॉगिन हो जाने के बाद आपका जो डैशबोर्ड है वो कुछ इस टाइप का दिखेगा, जिसमें आपको एक ऑप्शन यहाँ पे दिख रहा है manage choice filling and locking. इस पे आपको क्लिक करना है सिंपली। इस पे क्लिक करने के बाद आपसे यहाँ पर एक, अ, जो इम्पोर्टेंट इंस्ट्रक्शन है वो आपको दिखाएगा और इसमें जो भी इनका टर्म्स एंड कंडीशंस हैं उनको यहाँ पे एक्सेप्ट करते हुए और उसके बाद आप आगे जो है यहाँ पे जो भी मॉडिफिकेशन करना चाहते हैं अपनी चॉइस फीलिंग में वो मॉडिफिकेशन आप कर सकते हैं। जैसे यहाँ पे दिखा हुआ है इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शंस, ठीक है, और इसमें क्या लिख रहा है कि if you want to modify your choices in round two counselling please give the consent, ठीक है। तो आपसे कंसेंट यहाँ पे मांगा जा रहा है एज यस, ठीक है। और, uh, once you opted yes it can not be reverse, अगर आप यहाँ पे यस कर देते हैं तो इसको आप दोबारा से नो पे नहीं कर सकते, ठीक है। यहाँ पे लिखा हुआ है if you choose yes you, uh, यहाँ पे लिखा हुआ है if you choose yes and do not modify Your choices, your filled choices of previous round will be considered for, uh, seat allotment in round 2। और अगला यहाँ पे लिख रहा है कि if you do not want to modify your choices filled in previous round then choose no. In, uh, in this case your filled choices of previous round if any will be considered for seat allotted in round 2। ठीक है, तो यहाँ पे क्या होगा कि आप यहाँ पे मॉडिफिकेशन करना चाहते हैं तो यस पे क्लिक करेंगे, जो कि नो पे नहीं दोबारा आप कर सकते। और अगर आप यहाँ पे मॉडिफिकेशन नहीं करना चाहते तो नो पे क्लिक करके आपको पासवर्ड फिल करना होगा। तो यहाँ पे मुझे क्या करना है, मॉडिफिकेशन करना है, तो हम यहाँ पे, अ, सिलेक्ट करेंगे यस पे, जहाँ पे आपका do you want to modify your sub, uh, submitted choices for round 2 of counselling दिखा रहा है। इसमें से हम जा करके यस पे सिलेक्ट कर लेंगे क्योंकि हमें मॉडिफाई करना है, क्योंकि बहुत सारे बच्चे गलती से प्राइवेट भर दिए होंगे, कुछ बच्चों के, अ, जो है कम चॉइसेस भरे गए होंगे, तो ऐसे केस में यहाँ पे यस कर देंगे। इसके बाद यहाँ पे जो भी आपका पासवर्ड होगा वो हम यहाँ पे फिल कर देंगे और पासवर्ड फिल करने के बाद पासवर्ड फिल करने के बाद हम यहाँ पे सेव एंड प्रोसीड पे क्लिक करेंगे। तो हमने अपना पासवर्ड फिल कर लिया है। इसके बाद हम सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे। ओके, ओके करने के लिए ऑप्शन आएगा, ओके कर देंगे यहाँ पे, और यहाँ पे हमारा अपग्रेड करने के लिए अनलॉक हो जाएगा। ठीक है, ये पहले ऑप्शन नहीं था। 2000 यहाँ पे आपका 23 में ये पहली बार ऐसा हो रहा है कि 3 राउंड की, अ, जो आपकी एक साथ Choice Filling 1st round में होती थी, अब उसको अपग्रेड कर दिया गया है और आप यहाँ पे 2nd round में भी अपनी चॉइसेस मॉडिफाई कर सकते हैं। अब यहाँ पे देखो ये Choice Filling न्यू करके ब्लिंक करने लगा, जो कि पहले नहीं था। अब हमें चॉइस में जो मॉडिफिकेशन करने हैं यहाँ पे हम क्लिक कर लेंगे। Choice Filling पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे हमसे दोबारा पासवर्ड मांगा जाएगा, तो हमने यहाँ पे दोबारा से पासवर्ड अपना फिल कर देना है और पासवर्ड फिल करने के बाद हमें यहाँ पे सबमिट बटन पे क्लिक करना है। ठीक है, तो हमने यहाँ पे सबमिट बटन पे क्लिक कर दिया पासवर्ड फिल करने के बाद। तो पासवर्ड हमारा फिल हो चुका है और देखिए ये अपग्रेड करने के लिए हमारा खुल चुका है। ठीक है, तो अब ही हमें जो भी यहाँ से अपग्रेड करना है चीजें वो हम अपग्रेड कर सकते हैं। जैसे हमें यहाँ से मान लीजिए ये लास्ट वाला कॉलेज हटाना है, तो हम यहाँ से रिमूव कर रहे हैं। जैसे ये स्टूडेंट को यही कॉलेज यानी कि ये शाहजहानपुर वाला कॉलेज अलॉट हुआ है, तो मान लीजिए हम रिमूव करते हैं, देखिए अभी रिमूव हो गया। ठीक है, ये तो ऐसे ही करके आप जो भी कॉलेजेस हटाना चाहते हैं अपनी लिस्ट में से, ठीक है, यहाँ से सॉरी मैकेनिकल, अ, ये म-, मैकेनिकल इंजीनियरिंग ऑटोमोबाइल अलॉट हुआ था, हमने केमिकल इंजीनियरिंग हटाया है। ठीक है, तो मैकेनिकल यहाँ से मैं हटा रहा हूँ, ये भी हट जा रहा है। ठीक है, तो जो भी मॉडिफिकेशन करना चाहते हैं, चाहे आपने फ्लोट किया है या फ्रिज किया है, सॉरी फ्रिज किया है तो मॉडिफिकेशन तो आप कर नहीं सकते क्योंकि आपने एडमिशन लेने का निर्णय लिया है। अगर आपने फ्लोट किया है तो आप वो कॉलेज भी हटा सकते हो यहाँ पे, जो कॉलेजेस यहाँ पे आपको अलॉट हुए हैं यहाँ पे आपको फर्स्ट राउंड में, ठीक है। तो यहाँ पर इस बात का ध्यान रखिए और इस प्रकार से सेव एंड कंटिन्यू पे जो बटन ये है, इस बटन पे क्लिक करके आप अपने ऑप्शन को सेव कर सकते हैं, ठीक है। तो ये होगा आपका सेव एंड कंटिन्यू का बटन। इसके बाद देखिए आपको अपने जो भी चॉइसेस यहाँ से डिलीट एंड ऐड करने हैं तो ऐड भी कर सकते हैं। जैसे मान लो गवर्नमेंट ऐड करना है हमको, गवर्नमेंट सिलेक्ट कर लेंगे। प्रोग्राम में हमें मान लीजिए केमिकल इंजीनियरिंग चाहिए या जो भी चाहिए, हमें मान लीजिए केमिकल इंजीनियरिंग चाहिए तो केमिकल इंजीनियरिंग आ गई। यहाँ से जो भी कॉलेज हमें ऐड करना है, मान लीजिए यहाँ पे हमें गोरखपुर ऐड करना है तो हम ऐड बटन पे क्लिक करके ऐड कर लेंगे। यहाँ पे हमारा कॉलेज देखो गवर्नमेंट पॉलिटेक्निक गोरखपुर और इसमें केमिकल इंजीनियरिंग आ चुका है। इसके बाद हम लोग यहाँ पे सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे और सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक करने के बाद अब हमें अपनी चॉइसेस सेव करनी है तो हमें सीधे जाना होगा लॉक चॉइसेस पे। लॉक चॉइसेस पे जा करके हम अपने यहाँ पे जो चॉइसेस हैं उसको अपग्रेड कर सक लॉक कर सकते हैं, ठीक है। अपग्रेड करने के बाद लेकिन इस बात का ध्यान रखिएगा कि अभी जो चॉइस लॉकिंग है ये उपलब्ध नहीं हुई है, ये चॉइस लॉकिंग उपलब्ध होगी 25 अगस्त 2023 से, है ना, और 10 बजे की सुबह यहाँ पे आपको चॉइस लॉकिंग जो है उपलब्ध हो जाएगी। अच्छा, एक चीज मैं आप सभी को क्लियर करना चाहूंगा कि यहाँ पर आपका जो चॉइस लॉकिंग या फिर ये अपग्रेडेशन का ऑप्शन सभी को इसलिए दे रहा है क्योंकि आपको चॉइस लॉकिंग की इंफॉर्मेशन इन्होंने फर्स्ट राउंड में नहीं दी थी, तो हो सकता है कि सेकंड के बाद थर्ड के लिए मॉडिफिकेशन का ऑप्शन ना इनेबल हो, या हो भी सकता है, इसकी कोई सर्टेनिटी नहीं है, कोई निश्चितता नहीं है, इस बात की अनसर्टेनिटी है। तो इस चीज को ध्यान में रखते हुए सेकंड और थर्ड के लिए एक साथ अपनी Choice Filling करिएगा और ज्यादा से ज्यादा कॉलेजेस अपने रैंक के अकॉर्डिंग भरिएगा। अपने रैंक के अकॉर्डिंग कॉलेजेस भरने के लिए आप लोग ऑफिशियल वेबसाइट पे आ जाइएगा। यहाँ पे आर्चिव एक ऑप्शन दिखाई देगा, आर्चिव ऑप्शन में नीचे की तरफ आएंगे आप, एक ऑप्शन दिखाई देगा यहाँ पे ORCR, यहाँ पे एक दिखाई देगा ORCR previous year का। इस ORCR पे आप क्लिक करके इसको ओपन कर लीजिएगा, ठीक है। और यहाँ पर आपको राउंड नंबर सिलेक्ट करने को, इंस्टीट्यूट सिलेक्ट करने को, प्रोग्राम और कैटेगरी सिलेक्ट करने को मिलेगा। अपनी कैटेगरी आप ओबीसी, एससी, एसटी जो भी होंगे वहां से सिलेक्ट कर लेंगे। जनरल होंगे तो आपको ओपन सिलेक्ट करना है, ठीक है। और ओपन के अलावा यहाँ पे सब कैटेगरी भी साथ में दी है, जैसे एफएफ है तो फ्रीडम फाइटर, जीएल है तो गर्ल, एमपी है तो आपका मिलिट्री पर्सन, पीएच है तो हैंडीकैप्ड, ऐसे करके आप यहाँ पे जीएल है तो गर्ल है, तो ऐसे करके यहाँ से अपनी कैटेगरी सिलेक्ट कर लीजिए। कैटेगरी सिलेक्ट करने के बाद यहाँ से आप अपने इंस्टीट्यूट सिलेक्ट कर लीजिए, जो जिस इंस्टीट्यूट के लिए आप ORCR new opening rank, closing rank देखना चाहते हैं वो सिलेक्ट कर लीजिए। किसी स्पेसिफिक राउंड नंबर के लिए देखना चाहते हैं तो राउंड नंबर यहाँ से सिलेक्ट कर लीजिए। और यहाँ से आप प्रोग्राम यानी कि जो भी ब्रांच सिलेक्ट करना चाहते हैं, जिसके लिए देखना चाहते हैं वो सिलेक्ट कर सकते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि यहाँ पे जैसे मान लो कोई प्राइवेट या गवर्नमेंट, जैसे यहाँ पे देखो गवर्नमेंट पॉलिटेक्निक गोंडा है, ठीक है, इसकी राउंड वन की ORCR दी हुई है सिविल इंजीनियरिंग की, ठीक है। और इसमें बता रहा है कि यहाँ पे ओ, जो ओबीसी गर्ल थी उस कैटेगरी में यहाँ पे उन्नीस हजार तीन सौ से ओपनिंग हुई थी और क्लोजिंग जो हुई थी जिस रैंक पे वो छत्तीस हजार चार सौ संतानवे है। तो ऐसे ही समझ के अपनी कैटेगरी के अकॉर्डिंग आप यहाँ पे अपनी, अ, जो है एक कॉलेज की लिस्ट बना लीजिए और यहाँ पर आकर के चॉइस फिलिंग पे क्लिक करके आप अपनी चॉइसेस भर लीजिए। तो ऐसे में क्या होगा कि अगर आपने ओ आर सी आर के अनुसार भरा हुआ है कॉलेज तो डेफिनेटली हंड्रेड परसेंट आपको कॉलेज अलॉट होगा। और ये बहुत अच्छी बात है कि आप लोगों को दोबारा से चॉइस फिलिंग करने के लिए और मॉडिफिकेशन करने के लिए मौका दिया जा रहा है। इसके लिए बहुत बहुत बधाई आप सभी को। और ऐसा होना नहीं था, इंस्ट्रक्शन में भी लिखा हुआ था, लेकिन कहते हैं ना कि, अ, अगर कुछ अच्छा होना है तो उसे कोई रोक नहीं सकता है, तो वो आपका यहाँ पे हो गया और आपको एक और, अ, एक तरह से वरदान बून मिला है और आपको एक दोबारा से मौका मिल रहा है कि आप अपनी चॉइस फिलिंग इत्मीनान से, अच्छे से, बारीकी से कर लीजिए। और यहाँ पे आप सभी जो है, अ, ऐसे काउंसलिंग करिए, ऐसे चॉइस फिलिंग करिए कि Nd Round में आपको hundred percent government college allot हो ही हो। ठीक है, तो इस प्रकार से करके आप choice filling and choice, choice locking आप कर सकते हैं। चॉइस लॉकिंग आपका पच्चीस अगस्त की सुबह दस बजे से शुरू होगा, जिसकी मैं अपडेट उस दिन दे दूंगा। तो इस प्रकार जिस तरह से मैंने बताया, अगर आप चॉइस फिलिंग करते हैं हमारे बताए हुए इंस्ट्रक्शंस को फॉलो करते हुए, तो हंड्रेड परसेंट आपको यहाँ पे गवर्नमेंट कॉलेज अलॉट होगा। ठीक है, तो इस तरीके से आपको अपनी, अ, जो है चॉइस फिलिंग करनी है। जैसे कि इस वीडियो में आपको सबसे पहले update choice filling second round को लेकर के अपडेट सबसे पहले दी, दिया मैंने। इसी तरीके से लगातार आप चाहते हैं कि कोई भी अपडेट आए तो उसकी इंफॉर्मेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे, तो इसके लिए हमारे चैनल Sonu Sir Classes को अभी सब्सक्राइब करिए, नोटिफिकेशन बेल को प्रेस करके ऑल पे सिलेक्ट कर लीजिए एंड Telegram Group को आज ही ज्वाइन कर लीजिए ताकि कोई भी वीडियो एंड अपडेट काउंसलिंग से रिलेटेड यहां पर आपसे मिस ना हो। और आप अब तक तो समझ ही गए होंगे काउंसलिंग एक बहुत ही इंपॉर्टेंट स्टेप है, बहुत ही बहुत ही, अ, जो है इंपॉर्टेंट पार्ट है आपकी एडमिशन को लेकर के। तो इससे आप इसमें जो है थोड़ा भी अगर लापरवाही करते हैं तो डेफिनेटली आपको उसका परिणाम जो है, अ, देखना पड़ेगा, उसका नुकसान जो है झेलना पड़ेगा। आप चाहते हैं ऐसा ना हो तो Telegram Group से जुड़े रहें और चैनल पे जो है लगातार जुड़े रहें ताकि कोई भी अपडेट आती है तो उसकी इंफॉर्मेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे। आज के इस वीडियो में बस इतना ही, मिलेंगे किसी अन्य वीडियो लाइव सेशन के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम। आप सभी स्वस्थ रहें, मस्त रहें।